एडजस्टेड परचेज क्वेश्चन में आएगा, adjusted purchase. Sir adjusted purchase क्या होता है? देखिए एडजस्टमेंट नंबर ना ना आप अपने हिसाब से लिखिएगा जो चल रहा है, यहाँ पे ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि मैंने पहले स्लाइड बनाया है ये, तो ऊपर नीचे हो सकता है, आप अपने कंटिन्यूस में चल रहा होगा वो लिखिएगा। एडजस्टेड परचेज कई बार क्वेश्चन में दे देता है, तो एडजस्टेड परचेज का मतलब होता है opening stock plus purchase minus closing minus purchase return. ये क्या होता है? Adjusted purchase. तो जब कभी भी आपको एडजस्टेड परचेज गिवन होगा तो हमें ओपनिंग स्टॉक क्योंकि वो परचेज में ऐड हो गया है, और क्लोजिंग स्टॉक क्योंकि वो परचेज में से माइनस हो गया है, और परचेज रिटर्न क्योंकि ये परचेज में से ही माइनस हो चुका है, और इन सभी को एक नाम दे दिया एडजस्टेड परचेज। तो अगर आपको सवाल में ओपनिंग स्टॉक दिखता भी है तो आपको नहीं लिखना उसे दोबारा, क्योंकि वो कहाँ जा चुका है? परचेज में ही जा चुका है एडजस्टेड में। अगर क्लोजिंग स्टॉक भी दे रखा हो तो उसे भी इग्नोर करना है, परचेज रिटर्न। तो एडजस्टेड परचेज जब हो, when adjusted purchase given then opening stock closing stock will be ignore, उसे क्या करेंगे? इग्नोर। जैसे कि मैंने एक एग्जांपल लिया था, वैसे मेरे हिसाब से इसमें बस सिंपल सी बात थी, आपको एक एडजस्टेड परचेज का बारे में बताना था और ऐसा कुछ है नहीं, तो मैं इसे तो मिटा ही दूँ, इससे क्या कोई रोल नहीं है, आपको ऐसा समझ में आ गया होगा, सिंपल क्वेश्चन के बीच में आएगा, ठीक है, नोटिंग के टाइम पे नोट करवा देंगे। अगले एडजस्टमेंट पे चलते हैं। एक हमने डेप्रीशिएशन करा था, तो डेप्रीशिएशन का एक पॉइंट ना पेंडिंग रह गया था, that is provision for depreciation. और सवाल में आया था और मैंने कहा था कि इसको मैं बाद में कराऊँगा। देखो हमने डेप्रीशिएशन का तो कर लिया था कि भैया पी एंड एल के डेबिट में एंड ऑल। अब देखिए अगला क्या है, प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन। मैंने बता दिया था शायद, एक बार चेक करो या नहीं बताया था, करवा दिया था प्रोविजन फॉर डाउटफुल के। अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन हो तो या दो ऑप्शन है, या तो बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में दिखा दो या फिर लेस फ्रॉम डेटर। मैंने कहा था हम ना डेटर से लेस करेंगे, एक क्वेश्चन भी किया था शायद इससे रिलेटेड, हो गया था ये। देखो आप पीछे चेक करो एडजस्टमेंट में, क्वेश्चन में करवा दिया था सर। हाँ हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। अब क्वेश्चन में मैंने बोला था करा दूँगा। तो अब देखो प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन क्या होता है, इसके बारे में बता के फिर इसे नोट भी कर लेंगे, ठीक है। अब देखो अगर मैं आपसे कहूँ अकाउंट की बात करूँ, तो आपको पता है एक अकाउंट दूसरे साइड से बैलेंसिंग होता है। अगर मैं यहाँ पे लिखूं पचास हजार, मान लेते हैं यहाँ डेटर लिखूं, डेटर यहाँ पे लिखूं मैं पचास हजार और पीएफडी यहाँ पे लिखूं पांच हजार, तो इस अकाउंट के अंदर जो भी अकाउंट है, अभी अकाउंट पे ध्यान नहीं देते हैं, इस अकाउंट में एक्चुअल इंपैक्ट जो फाइनल आंसर निकालोगे वो कितना होगा। आप सिंपली बैलेंसिंग करते हो, यानी पचास में से पांच को माइनस करोगे तो आप बोलोगे सर इस अकाउंट के अंदर नेट में जो सब कुछ बच रहा है वो दैट इज कितना है, फोर्टी फाइव। दूसरा एक तरीका ये भी है आपके पास, अगर मैं यहाँ डेटर लिखूं पचास हजार और यहां से माइनस कर दूं पीएफडी पांच हजार, तो यहां भी कितने बच रहे हैं, फोर्टी फाइव बच रहे हैं। ठीक है, यहां भी कितने बच रहे हैं, फोर्टी फाइव। समझ पा रहे हो ये चीजें? तो अकाउंटिंग करने के ना दो तरीके हैं। अकाउंट्स कहता है कि या तो आपको किसी आइटम में माइनस करना हो ना तो आप वहीं माइनस करके दिखा दो, वो भी चलेगा। अगर आप माइनस नहीं करना चाहते तो उसके अपोजिट साइड लिख दो, तो इसका मतलब भी वही है कि माइनस कर रहे हो आप। जैसे आपके सामने सेम एग्जांपल है, मैंने यहां माइनस नहीं किया, कहां लिख दिया उसके अपोजिट साइड, तो नेट अमाउंट तो पैंतालीस ही है, और इस वाले में क्या कर दिया हमने माइनस। सेम पीएफडी पे एप्लीकेबल होता है। या तो आप क्या करिए, डेटर में से डेप्रीशिएशन की बात कर रहे हैं, मैंने डेटर बोल दिया, सेम एप्लीकेबल होता है किस पे, डेप्रीशिएशन पे। तो डेप्रीशिएशन में बोला जाता है या तो आप उस एसेट्स में से डेप्रीशिएशन माइनस कर दीजिए या फिर कहां दिखा दीजिए उसके अपोजिट साइड। ठीक है, तो उसी से रिलेटेड ये है हमारा पूरा का पूरा adjustment, that is provision for depreciation. और इसका बहुत ही एक थोड़ा सा लंबा नाम है लेकिन काफी पॉपुलर नाम है, दैट इज एक्यूमुलेटेड डेप्रीशिएशन। ठीक है ना, अक्सर ये आएगा हमारा एक ना, हम PPE property plant and equipment नाम से एक चैप्टर है, that is depreciation AS ten, वो करेंगे तो वहां पे बहुत बार नाम का डिस्कशन होगा। तो अगर दे रखा हो तो अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन हो तो आपके पास दो ऑप्शन है, वेदर आप क्या करिए बैलेंस शीट में से लाइबिलिटी साइड में दिखा दीजिए या फिर लेस कर दीजिए डेटर, दोनों में से ठीक है। मेरे से पूछोगे सर क्या करें, मैं बोलूंगा आप ये फॉलो करिएगा ज्यादा से ज्यादा, ये ज्यादा से ज्यादा एग्जामिनर फॉलो करते हैं। अगले एडजस्टमेंट में गिवन हो तो आपको क्या करना है, दो ऑप्शन है, या तो आप ऐसा कर सकते हैं कि जो पहले से प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स दे रखा है लाइबिलिटी में वहीं पे ऐड कर दीजिए, यानी कहां दिखा दीजिए सर बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में दिखा दीजिए। एंड दूसरा ऑप्शन अवेलेबल है कि लेस कर दीजिए, किससे आप, less from assets, current provision previous. कई बार ऐसा होता है हमारा पुराना भी प्रोविजन होता है नया भी बनाना होता है, तो लेस करने वाले में पता है क्या करना, पुराना वाला भी माइनस कर देना और नए वाला भी माइनस कर देना। समझ में आया? और अगर आप करना चाहते हैं कि लाइबिलिटी साइड वाला ऑप्शन चुनना चाहते हैं तो भैया लाइबिलिटी में पुराने वाला जो है उसी में नए वाला ऐड करके दिखा देना। इसकी डबल एंट्री भी होगी क्योंकि एडजस्टमेंट की बात चल रही है तो डबल एंट्री तो होनी है, तो कहाँ जाएगा? प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, और वो भी कौन से वाला, सिर्फ करंट ईयर वाला जाएगा, ठीक है ना। इससे रिलेटेड आगे भी क्वेश्चंस आएँगे, ऐसे नहीं है कि नहीं आएँगे, तो बस एक छोटा सा ये पॉइंट है जो कि आपको याद रखना है। टेन ईयर मार्केट में आ गया, मैंने बिल्कुल टेन ईयर के अंदर आप देखोगे ना तो सेम एग्जैक्टली मैंने नोट्स भी दे दिए हैं, जो बच्चे पढ़ रहे होंगे तो नोट्स उसके अंदर सेम एज इट इज मैंने वहां पे प्रिंट करा दिया है, जिसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको समझ में आ जाएगा। बाकी मैं पढ़ा रहा हूं तो नोट तो कर ही रहे हो आप, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है।